नमस्कार दोस्तो बॉलिवूड तूफन में आपका स्वागत है अगर आप हमारी चैनल में नए है तो सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नौटिपेकिशन आपको पहले मिल जाए और इस वीडियो को सुरू से अंतक पूरा देखना ताकि हो है तो चलो आज हम बात करते हैं कल रेलिस हुई तीन फिल्म के कलेक्शन के बारे में वाई चीट इंडिया रंगीला राजा और फ्रोड से या तो सरू बात करते हैं वाई चीट इंडिया से इस फिल्म में हमें इम्रान आस्मिन और स्रेया धनवंती जैसे स्टार देखने वो एक करोड 59 लाग आ रहा है 1 करोड 71 लाग इस हिसाब से देखे तो कल से आज occupancy जादा मिली है day 2 की जो occupancy है वो 30 बताई जा रहा है इस हिसाब से इस फिल्म का day 2 का collection टाही करण हो रहा है और वायचीत इंडिया का total collection 4 करोड 20 लाग बताई जा रहा है तो आप अगर हम बात करते हैं रंगीला राजा के बारे में इस फिल्म के साथ बहुत ना इंसाफी हुई है इस फिल्म को पहले से ही कम स्क्रीन दी थी और सोग बाद में कम कर दिये इस फिल्म का रेव्यू खराब आया इसी साब से इसके सोग भी कम कर दिये तो इस फिल्म में हमें गोविंदा, सक्ति कपूर, फ्रेम चोपडा जैसे स्टार देखने को मिले हैं इस फिल्म का बजेट है वो 10 करोर बता जा रहा है इस फिल्म ने day 1 में सिर्फ 25 लाग का कलेक्शन किया इस इसाब से day 2 का जो कलेक्शन आ रहा है वो 30 लाग आ रहा है तो रंगिला राजा के day 2 का इंडिया का कलेक्शन टोटल 55 लाग हो रहा है तो अब हम बात करते हैं फ्रोड सियां के बारे में इस फिल्म में हमें अर्षदवार सी सवरप सुपला जैसे कॉमेडी कला कर देखने को मिले इस फिल्म का बजट बता जा रहा है वो 15 करोड बता जा रहा है और इस फिल्म को मिक्स रिव्यू मिले है और इस फिल्म ने opening day भी बहुत कुछ अच्छा किया नहीं इसका opening day का कलेक्शन सिर्फ 20 लाक आ रहा है इस इस अब से day two का कलेक्शन है वो थोड़ा जादा है पर बहुत बढ़िया है इतना भी नहीं कह सकते day two का कलेक्शन आ रहा है वो 30 लाक आ रहा है इसी तरह fraud सेय का total कलेक्शन 50 लाक हो रहा है तो आप इन तेनों में से कौन सी फिल्म देखना जाए है कौन सी फिल्म देखना चाहोगे और comment box में जरूर बताना कि कौन सी फिल्म आपको पसंद आए वीडियो पसंद आए तो like करे, share करे और subscribe करना ना भूले